मौर्निंग अफर्मेशन रोज सुभी से जरूर सुने दोस्तों आज इस वीडियो में हम कुछ ऐसे अफर्मेशन या कुछ ऐसी बातों की बारे में बात करने वाले हैं या मैं आपको कुछ ऐसी बाते बताने वाली हो जिसको आप अगर अपनी जिनकी में अमल करते हैं तो में ध्यान पूर्वक इसको सुनना है चली शुरू करते हैं रोज सुबह जब मैं कुछ अच्छा सुनता हूं अच्छा देखता हूं और अच्छा सोचता हूं तो मेरा पूरा दिन अच्छा होने की संभावना बहुत भर जाती है और जब मैं एक करके एक एक करके मेरा हर दिन अच्छा बिताने लगता हूं तो मेरी जिन्दगी अच्छी हो जाती है मैं अपने पूरे दिल से आज के इस दिन का स्वागत करता हूं आज का ये दिन मेरी आने वाली जिन्दगी का पहला दिन है और मुझे पूरा यकीन है कि ये दिन मेरी जिन्दगी के सबसे अच्छे दिनों में से एक होने वाला है आज मैं खुश हूँ क्योंकि मुझे पूरा विश्वास है कि आज ऐसा कुछ ना कुछ अच्छा जरूर होगा जो आज से पहले कभी नहीं हुआ आज मैं कुछ नया सीखूंगा, कुछ नया देखूंगा, कुछ नया सुनूंगा, कुछ नया सोचूंगा और कुछ नया बनूंगा आज मैं बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ अतीत मुझे जाने अंजाने जो भी गलतिया हुई या मेरे साथ जो भी कुछ गलत हुआ उसके लिए मैं खुद को और दूसरों को पूरी तरह से माफ करता हूँ मेरा ध्यान गुजरे हुए कल पर नहीं बलकि आने वाले खुपसूरत पल पर है आज मुझे जो कुछ करना है उसके बारे में मैंने अच्छे से सोच लिया है और अपने हर लक्ष को पाने के लिए मैं पूरी तरह से तयार हूँ मेरा मन बिलकुल भी शांत और मेरा ध्यान पूरी तरह से अपने लक्ष पर केंद्रित है मेरा ये मानना है कि मेरे साथ जो भी कुछ होता है वो अच्छे के लिए होता है मेरी जिन्गी में जो भी मुश्किले हैं मैं उनको मुश्किलों की तरह नहीं बलकि एक अफसर की तरह देखता हूँ खुद को आगे बढ़ाने का अफसर, खुद को जानने का अफसर, खुद को अंदर से और शक्ती शाली बनाने का अफसर आज जो चुनोतियां मेरे सामने आने वाली हैं उसका सामना करने के लिए मैं पूरी तरह किसे तयार हूँ मुझे अपनी जिन्दकी से बहुत प्यार है, मेरा शरीर अंदर से पूरी तरह से स्वस्थ है और मेरी बुद्धी किसी भी परिस्थिती में सही फैसले लेने के लिए पूरी तरह से सक्षम है मेरा मन आनन्द से भरा है और मैं हमेशा खुश रहता हूँ, मस्त रहता हूँ और हस्ता खेलता रहता हूँ ये जिन्दगी मेरे लिए एक खेल जैसी है और मैं इस खेल का एक पक्का खिला रही हूँ मुझे हार से या जीत से कोई फरक नहीं पड़ता, मेरा सिर्फ एक मकसद है कि जिन्दगी के इस खेल में मुझे खुद को इस काबिल बनाना है कि दुनिया की जितनी भी खुशिया है वो खुद चल कर मेरे पास आए आज जो कुछ भी मेरे पास है, जो लोग भी मेरे साथ है उन सब के लिए मैं अपने पूरे पूरे दिल से शुक्र गुजार हूँ मुझे किसी भी तरह की कोई कमी नहीं है, मुझे खुद की काबिलियत पर पूरा भरोसा है पूरे ब्रह्मांड की सारी शक्तिया मेरे साथ हैं और मेरे अंदर उर्जा का पूरा का पूरा भंडार है अब चाहे कुछ भी हो जाए, मुझे आगे बढ़ने से दुनिया की कोई तागत नहीं रोख सकती मेरे लिए कुछ भी नामुम्किन नहीं है, सब कुछ मुम्किन है जो भी मैं सोचता हूँ, वो सब मैं कर सकता हूँ, मैं सब कुछ कर सकता हूँ, हाँ मैं कर सकता हूँ दोस्तों हम सभी को मोटिवेशनल कोट्स पढ़ने चाहिए, हमें इसको सुनना चाहिए और अपने दोस्तों को अपनी फैमली को भी इसे जरूर सुनाना चाहिए दोस्तों हमें कॉमेंट के माध्यम से ये बताईए कि रोज सुभ इसे जरूर सुनने वाला वीडियो आपको कैसा लगा आप सभी से निवेदन हैं कि अगर आपको हमारा ये वीडियो और हमारे वीडियो के माध्यम से सही जानकारी मिले तो अपने जीवन में अवशक बदलाव जरूर करें फिर भी अगर कुछ छती दिखे तो हमारे लिए छोड़ दें और हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा ताकि हम अवशक बदलाव कर सकें आपका एक शियर हमें आपके लिए बहुती बहुती महत्वण होगा आपका एक एक शियर हमें आपके लिए नए वीडियो लाने में मदद करेगा दोस्तों हमें भी प्रेरित कीजिए आप भी प्रेरित होए ऐसे ही कहानी के बारे में जानने के लिए हमारे साथ जोड़ने क के लिए आपका तही दिल से शुक्रिया दोस्तों मैं फिर से उपस्तित होंगी नई कहानी और मोटिवेशनल वीडियो के साथ आप देख रहे थे आपका अपना पसंदिता यूट्यूब चैनल अध्यात्मी कहानिया